लाओ बन रोटी दे दो बाबा बुखा है तेरी बन मैं के गई है आज तो तेरा जीजा भी भुखा है सुनो जी सादी से पहले सर कौन दबाता था सादी से पहले सरदर होता ही नहीं था यह तो सादी के बाद चालो हुआ है सरदर और अब कैसे हो दारू पीना बन किया या नहीं जी बिल्कुल छोड़ दिया है बस कोई ज्यादा रिक्वेस्ट करता है तो पी लेता हूँ वेरी गूड और ये कौन तुमारे साथ भाई साब है जी ये रिक्वेस्ट करने के लिए आदमी रखा हुआ है वीडियो अच्छे लगे तो लाइक सस्क्राइब कर देना फिलीज दोस्तों यह जो मुझे दे रहे हो तो सुर्ग क्या तेरे बाप ने खरीद रखा है जो तू दार का फ्लेट यहां पर बाट रहा है दोस्तों आप लोग वीडियो देखते हैं लाकि लाइक सेस्क्राइब नहीं करते हैं प्लेश यार कर दिया करो हाँ तो बताईए ऐसा भी क्या हुआ कि स्वागरात को ही तलाग देना पड़ा अरे ओकिल साब अब मैं क्या बताऊँ आपको अगर बताऊगे नहीं तो करवाई कैसे होगी आगे हाँ तो ठीक है ध्यान से सुनिएगा मैंने कहा कि गुगट उठाओ तो वह बोली कि आप उठाओ ना मैं उसी वक्त समझ गया कि ये औरत कामचोर है हेलो प्रेंट्स वीडियो कैसे लगी कमेंट में ज़रूब बताएं अगर चैनल पे नहीं हो तो लाइक सब्सक्राइब करते हैं प्लीज काका साब मेरे पते इमीद में बोलने लगे हैं क्या करूं उन्हें दीन में बोलने का मुका दीजिये पंडी जी एक बात बताएं सादी के बाद साथ जनों बाली बात सच है क्या जी सोब पिसिदी सच है मतलब मुझे अगले जनम में भी यहीं पत्नी मिलेगी जी बिल्कुल वे वगवान फिर तो खुद खुसी करने से भी कोई फैदा नहीं दुकान पे कोई है क्या हाँ बोलिए क्या चाहिए सेट के लिए एक अच्छा कपड़ा दिखाईए प्लेन में दिखाओं क्या वे बंदर की अवलादी यहीं पे दिखा अच्छा के लिए तुम दोलो चुप हो जाओ पहले कुद्टे की बात सुल लेने दो असुलो जी मैं एक बात पुछो क्या पूछो कौन सी बात पुछनी है मुझे कुछ याद रही है पंडी जी ने क्या का था मैं उस दिन तो खुदी बांक के नसे में था